सोंबार है इस पवित्र दिवस पर एक महत्वपूर्ण सत्र का प्रारंभ हो रहा है और सावन के इस पहले सोंबार को मैं देश वासियों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ आज संसत का मानसुन सत्र का भी आरंभ हो रहा है देश बहुत बारिकी से देख रहा है कि संसत का यह सत्र सकारात्मक हो स्रुजनात्मक हो और देश वासियों के सपनों को सिद्ध करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोकतंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्मपूर्ण पड़ाव के रूप में मैं देख रहा हूं व्यक्तिगत रूप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यंत गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोकतंत्र की गव्रव यात्रा की अत्यंत गर्वमा पुर्ण घटना के रुप में देश इसे देख रहा हूँ ये बजेट सत्रह हैं मैं देश वास्यों को जो गारंटी देता रहा हूँ क्रमा शहरुप से उन गारंटीयों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अम्रित काल का एक महत्वपुन बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के कारे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट ट्वेंटी फोर्टी सेवन जब आजादी के सो साल होंगे तब विक्सित भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश हैं गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोव कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मंस एक प्रकार से अपर्चुनिटीज़ी की पीक पर है ये अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी सांसदों से किसी भी दल के क्यों नहों मैं आज आग्रह पुर्व कहना चाहता हूं कि हम गत जन्वरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रयास्त किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रयास्त किया लेकिन अब वो दोर समाप्त हुआ देश वाच्चियों अपना नेने दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का कर्तब्य है सभी राजनितिक दालों की विशे जिम्मेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी अब आने वाले पांच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजनितिक दलों से भी कहूंगा कि आएए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उप्योग करें जन्वरी ट्वेंटी नाइन जब चुनाव का वर्ष होगा आप उसके बाद जाईए मैदान में सदन के अभी उप्योग करना है कर लीजिए वो छे महिने जो खेल खेलने खेल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश की महिलाएं उनके सामर्थ के लिए उनको एमपावर करने के लिए जन भागी दारी का एक जन अंदोलन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकट लगाएं मुझा आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई साउसद पांच साल के लिए आए कुछ साउसदों को दस साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से साउसद ऐसे थे जिन को अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के साउसद के महत्वपुन समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती विफलताओं को ढागने के लिए दुर्प्योग किया मैं सभी दलों से आगरहपुर्वक कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए हैं ऐसे बहुत बड़ी संख्या में हमारे मानने साउसद है और सभी दल में हैं उनको आउसर दीजिए चर्चम उनके विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए जादा से जादा लोगों को आगे आने का अउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसथ गठन होने के बाद जो पहला संत्र था एक सो चालीस करोड देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों ने उसकी आवाज को कुछलने का अलोगत्रिक प्रयास हुआ जाई गंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोगतांत्रिक परमपरों में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्षयताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आगरपुर्वक कहना चाहता हूँ देश वाचियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है यह सदन दल के लिए नहीं यह सदन देश के लिए है यह सदन समसदों तक किस सीमा तक नहीं है 140 करोड देश वास्यों की एक विराज सीमात करके ये लिए हैं मुझे आश्वात मैं अभिश्वात करता हूं कि हमारे सभी मान्य सांसद पूरी तैयारी के साथ चर्चा को समर्द्द करेंगे कितने ही विरुद्द विचार होंगे विरुद्द विचार बुरे नहीं होते हैं नकारात्पग विचार बुरे होते हैं जहां सोचने की सिमाय समाप्त हो जाती है देश को नकारात्पगता की जरूत नहीं है देश को एक विचार धारा प्रगति की विचार धारा विकास की विचार धारा देश को नई उच्छाईयों पर ले जाने वाली विचार धारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूराई आशा करता हूँ कि हम लोगतंत्र के इस मंदिर का भारत के इस सामान ने मानवी के आशा आकांग शाओं को पूर्ण करने के लिए शकारात्म गुरूप से उप्योग करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद साथियों फ्रधार मंतरी नरिंदर मोदी को आप सुन रहे थे मौनसुन सत्र के आच से शुरुबात होने वाली है उससे पहले मेडिया से मुखातिब हुए साथ ही सबसे पहले सावन के सुमबायर की बथाई प्रधार मंतरी ने दियो और साथ ये साथ विपक्ष पर जमकर बढ़ से हैं प्रधार मंत्री नरिंद्र मोदी उनका कहना है कि मैं यही चाहूंगा कि सभी दल मिलकर इस मौनसुन सत्र को सुचारू रूप से चलाए बहुत सारे ऐसे सांसद है जो अपनी बात नहीं रख पाते हैं इसी हले हंगावे की वज़ा से जो पूरा का पूरा सत्र हो रहता है वो धुल जाता है तो सारे विपक्ष दलों से मेरी यही गुजारेश है कि सदन को सही तरीके से सुजारू तरीके से चलनेते